जहीं दोस्तो आशा करता हूँ कि आप सब लोग बहतर होंगे मेरा नाम है पंकश शर्मा और स्वागत करता हूँ मैं आप सभी का स्केस अकेडमिक इस ओनलाइन करेंट अफेर की क्लासिस में दोस्तो करेंट अफेर की ऐसी क्लास जिसमें टॉपिक का कंप्लीट कवरेज होता है कंप्लीट कवरेज मतलब उस टॉपिक की आपको संपूर जानकारी करेंट को बताई जाती है और जैसे ही आप पूरी चीजों को पढ़ते हैं सुनते हैं नोट करते हैं तो आपका कहीं न कह आज फिर हम ऐसे ही लेक्चर को लेकर आपके सामने आए हैं और लेक्चर जो होगा वो आधारित होगा बाग गर्णा रिपोर्ट 2022 पर टाइगर सैंसेस रिपोर्ट 2022 अभी हाली में प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने करनाटक का दौरा किया बांधिपूर जो रा बाग परियोजना चालू की गई थी 1973 में बागों के संडक्षन के लिए उसके हो गए 50 साल कितने साल हो गए 50 साल हो गए तो अपने आपने एक माइलस्टोन है ये ये 50 साल हुए आपने बागों की संख्या में एक अभूत पूरो परिवर्तन किया जहां जब बागों के देखने को मिलते थे इसलिए ना बाग परियोजना शुरू की गई थी अब 8 से 10 बाग दिख रहे थे और आज जब हम इस रिपोर्ट में बात करेंगे तो लगभग 3167 बाग की बात की जाएगी मतलब सोचिए कहां से कहां तक का सफर आपने 50 सालों में पूरा किया है निश दरबाइस की वो इस प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल के कारण और भी बहतर हमें देखने को मिल रही ठीक है तो इन सब चीज को लेकर हम आज किस लेक्टर में बात करेंगे बाग गर्णा रिपोर्ट के बारे में साथी साथ एक नए अलाइंस के बारे में भी देखेंगे जो मोदी जी ने उद्गाटित किया है हम देखते हैं कि इस दुनिया में जो बिग केट्स फैमिली के जो जावनवर है जिनमें बाग आता है शेर आता है तेंदुआ आता है चीता आता है जगवार आता है ये सारे के सारे जो बिग केट्स फैमिली के जीव हैं इन जीवों का ख ऐसे ही alliance जो है उसका उद्गाटन किया है मुदी जी ने जिसके माध्यम से इन सभी big cat family के जीवों को सुरक्षित रखने पर आपसी सयोग इस्थापित करने की बात की जाएगी तो हम उसको भी देखेंगे सांती सांत बागों का एक complete coverage देखेंगे जिसमें हम लोगों के इनके सामने परिचय से लेकर भारत में बाग रिजर्व तक की पूरी श्रंखला देखने को मिलेगी अगर इस 20 से एक्जाम में कोई प्रशन आता है तो कहां कहां से आ सकता है और आपका उतर उससे बाहर नहीं जाएगा इस बात को हम इस lecture के माध्यम से complete करने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस lecture में हम किन-किन मुद्दो पर चर्चा करने वाले हैं सबसे पहले हम बात करेंगे सामाने परिचय की हम बात करेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि बाग जो है वो उनका आकार के बारे में बात करेंगे उनके परिवार के बात करेंगे, उनकी परजाती के बारे में बात करेंगे फिर हम बात करेंगे उनके परियावास की जब उनके परियावास की बात करेंगे तो ये देखेंगे कि बाग कहां कहां मिलते हैं भारत में कहां मिलते हैं दुनिया में और कहां कहां मिलते हैं उन देशों के नाम जानेंगे जिनको जहां पर बाग देखने को मिलता है फिर हम बात करेंगे बाग की उप पर जाती हों की जब हम छोटे बच्चे को किताबों में बताते हैं हम जूमें जाते हैं तो हमें बाग स उप परजातियां बताई जाती है अब हमें तो यह पता ही नहीं है कि आठ उप परजातियां भी होती ताकि आप जब बागों को देखेंगे न तो आपको लग जाएगा कि ये कौन सा बाग है, कौन सी प्रजात्री का बाग है और फिर हम उसमें हमारे रॉयल बैंगॉल टाइगर की भी बात करेंगे क्यों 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 हमारा राश्ट्री पशु है न भाई नहीं विश्व में बागों की संग्या घटी चली गई उन पर खत्रों के बारे में बात करेंगे और इनके महत्व की चर्चा करेंगे कि बाग पर खत्रा हो बाग की संदक्षन की परियोजना हूं क्यों चलाएं तो इस चीज को लेकर उनके महत्व को देखेंगे जब इनके मह महत्व पता चलेंगे तो हम देखेंगे कि भागों की भारत में सुरक्षा की स्थिति क्या है भारत में और विश्व में सुरक्षा की स्थिति क्या है इनकी सुरक्षा को हम कितना महत्व देते हैं वो महत्व सुरक्षा का महत्व यहां देखा जाएगा कि हम इसको लेकर कितने चिंतित है किस रेड़ी में हमार इसको रखते है और जब हम ये देख लेंगे तो फिर हमको करना होगा सुरक्षा के लिए कदम तो भारत में विश्व में बागों की संख्या को बढ़ाने के लिए इस जीव को बचाने के लिए क्या कोई कदम उठाए गए हैं और उठाए कर दिया क्योंकि करेंड का मुद्धा है हो सकता एक्जाम में आपको जो मेंस देने वाले हो तो उनको वेरी शॉर्ट अंसर टाइप कोश्चन में यह एलाइंस लिखने को आ प्रिलिम्स में हो सकता है कि आपको इसका शॉर्ट फॉर्म दे दें और बोले कि इसका पूरा नाम लिखना है तो ऐसा भी हो सकता है और फिर हम बात करेंगे टाइगर रिजर्व की टाइगर रिजर्व की बात का मतलब यह कि जब प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया त उन्हें बाग रिजर्व के तोर पर घुशित किया गया है जहां पर बागों का special selection दिया जाता है तो हमारे देश में कितने बाग रिजर्व हैं उन पर बात की जाएगी पहला बाग रिजर्व कौन सा बनाएगा तो उस पर बात की जाएगी कौन सा बाग रिजर्व हाली में ब लिखेंगे 2022 की बाग रिपोर्ट के कुछ इंपॉर्टेंट तक्थियों को ठीक है दोस्तों तो कॉपी पैन ले लिजिए तयार रही है जो जो चीजे लिखेंगे उन्हें आपको नोट्स बनाते जाना है बहतर तरीके से और कहीं न कहीं आपका अच्छा नोट्स हो जाएगा और ये बात याद रखिएगा ये कंप्लीट नोट्स हो गया इसके बाद जब जब आव आगे कोई चीज देखेंगे तो करेंट अफेर मुस को अपडेट कर लीजिएगा अपने विचार की पहले टौपिक की जिसका नाम है परिशए बागों का सामानी परिशए जब बागों के सामानी परिशए को देखते हैं तो याद रखिएगा कि जो बिल्ली पर जाती है cat family है बिल्ली परिवार है यह बिल्ली परिवार में सबसे बड़ी बिल्ली जो होती है वो बिल्ली होता है आपका बाग ठीक है तो cat family में सबसे बड़ा जीव जो है वो बाग है याद रखना है बाग जो है वो खाद श्रंखला में भी उच्चे स्तर पर होता है जब हम खाद श श्रंख्ला में भी उच्छिस तरपर होता है इसका साइंटिफिक नेम पूशता है कभी कभी आप इसके लिए याद रखेएगा इसको दो तरीके से लिखा जाता है एक तो इसकी जाती एक बोलते हैं प्रजाती जाती का तौर पर देखे तो इसका नाम आता है पैंथरा और प अग का जो scientific name देखने को मिलता आपको क्या मिलता है पैंथरा टाइगरिस ये नाम है अगर इसके आकार की बात करें दोस्तों तो लगबग 110 cm 100-110 cm लंबा होता है लंबाई गित्ती होती है 100-110 cm तक होती है अगर खड़ा हो जाए तो आपके कंदे तक पहुंच जागा भाई इत 50-60 km पती घंटे की रफ्तार से भाग सकता है और बат करें तो वजन की बाथ करें तो नर और मादा जो भाग होते है इन दोनों का वजन में छोड़ा सा अंतर होता है अगर मैं नर भाग की बाद करूँ तो अजाड़े 300 से सोरी 200-300 से 3500 या 300 केजी तक इसका वजन हो सकता है नर बाग का वही मादा जो होती है उसका 150 से 200 केजी तक वजन हो सकता है एक युवा स्वस्त बाग जो होगा नर उसका 200-300 और मादा का 1.500 से 200 किलो तक वजन हो सकता है रफ्तार किती होती है 50 से 60 किलो मीटर इनकी लाइफ की बात करें तो लगवग 8 से 10 साल तक इनकी लाइफ होती है इतने साल ही लगतार जीते हैं ये याद रखना है तो ये बागों का सामाने परिचे रहा खाज शंकला के टॉप पर जो राजा जो है उसकी बात हम लोग कर रहे है बिल्ली पर जाती के सबसे बड़ी बिल्ली जीव बाग की हम बात कर रहे है तो वो हम लोगों ने देख लिया ये व्यवस्ता है ठीक है अब हम बात करते हैं इसके परियावास बाग जो है वो कहां कहां पाये जाता है दोस्तो बागों के रहने के लिए जो उचित जगा है वो होती है हम बोल सकते भारती उपमहादीप में है सुमात्रा पर साइबेरिया के समसितोषन वनों से ले लिजिए साइबेरिया के समसितोषन वन भारतियों महादीप से लेकर उपोशन कटीबंद और उपोशन कटीबंदी वनों तक ये मिलता है तो समसितोशन वनों में उपोशन कटीबंद में और उपोशन कटीबंदी वनों तक इसका एक लंबा विस्तरत छेतर है बहुत सारे जगाओं पर ये मिलता है इसके बाद हम द लाओस में, मलेशिया में, म्यामार में, नेपाल में, रूस में, थाइलेंड में, व्यतनाम में, ये वो देश हैं भारत के अलावा जहां पर बाग मिलते हैं, लगबग 13 देश ऐसे हैं जहां पर बाग आपको देखने को मिलते हैं, तो बाग जो हैं वो इन इन छेतरों में आज ऐसे हैं जहां पर इनकी संक्या में जादा दिखाए पड़ती है और इस बार जो रिपोर्ट आये सर्वे आया है वो भी 20 राज्यों के ही रिपोर्ट आपको देखने को मिल रही है ठीक है तो यह व्यवस्ता है यह जहां दखना है तो यह क्या हो गया बागों का पर्याव लुप्त हुए प्रजाती है उनमें जावा डाइगर जो जावा में इंडूनेशा यहां पर दा ल determination हहां यहां लुप्त उचुकत है जी पर अपने जावा इंडूनेशा इंड थेंगॉल टाइगर हमारा है भारत कराबद में मिलता है यह पर जाती है इसके बाद आमूड टाइगर होता है रूस में चीनमें इंडो इंडोनेशिया मिलता है इसके लाब इंडो चाइनिज ट्राइगर जो होता है वो प्राइज यूपी भारत में दक्षिनपूर्वी एशिया में आपको देखने को मिलता लाउस कंबूरिया वाले जो देशे वहां पर इंडो चाइनिज मिलता है ठेक है तो यह बागों की आठ परजातिया हैं इनके अहम चित्र भी देखते हैं कि यह बागों की आठो यह परजातियों में आपको देखने में क्या अंतर आता है तो मुझे जादा बताने के जरुद नहीं पड़ेगी आप जैसी पिक्चर देखें तो आपको अंतर इसमें दिखाई पड़ जाएगा य और मलायन टाइगर ऐसा दिखता है थोड़ा से लंबा दिखता है उचा सा बाल थोड़ा से कम देख रहे हैं गर्मी वाला छेतर होता इसलिए तो बाग जो है वो देखी चारो बागों में आप अंतर सीधे देख सकते हैं जो सुमातरा टाइगर हो तो उसका डार्क शेड है ठीक है यहाँ पर आपको ठंडे प्रदेश में जाएंगे तो बाल जो होते वो बड़े देखने को मिलते हैं ठीक है यह सब चीज आप ध्यान रखियेगा कि यह टाइगर है ठीक है अब हम बात करें किसकी रॉयल बेंगॉल टाइगर का बेंगॉल टाइगर हमारा राश्ट किया गया रॉयल बेंगॉल टाइगर को भारत का राश्ट्री पशुप 1973 से पहले नहीं था क्या डेफिनेटली था 1969 का आपको देखने को मिलता है 1969 तक हम बात करें तो 1969 में शेर को लॉयन जो होता है उसको शेर को राश्ट्री पशुप बनाया गया था लेकिन यह वो समय थ इसका मतलब यही कि इसे कैसे ने कैसे करके महत्व और दिया जाए तब 1973 में शेर की जगह पर आपने बाग को राश्ट्री पशुप बना दिया अब बाग को राश्ट्री पशुप बनाने का काम किस ने किया यह काम किया था वन्य जीव बोड ने जो वन्य जीव बोड है इ एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि बागो को क्यों बनाया गया तो याद रखिये का एक तो इसकी फूर्ती फूर्तीला होता है ठीक है नंबर दो इसकी द्रड़ता नंबर तीन की भई खाद शंक्ला पर उसरवोच है तो इस चीज को लगते हुए कहीने कई आपने कारण आपने बागों को ही राश्ट्री पशु बना लिया और कारण रहा उस समय तदकाल कि इनकी संख्या काम हो गई थी संरक्षन की जरुवत थी इसलिए आपने कहा कि हां बागों को राश्ट्री पशु जो है बाग को बनाना चाहिए तब जाकर आपने बाग को देख यह यह तो हो गई बाग की है ना बंगौल टाइगर की बात जो की हमारे देश में सभी जगह मिलता है बेसिकली हम बंगौल में देखते शुंदर्बण की डिल्टा वाले चेत्र में एक इसके बाद हम देखते के खत्रे एक एक बात करते हैं खत्रे का फिर बात करते हैं महत्वकित बागों को खत्रा क्या है तो सबसे पहला खत्रा है इसके परियावास का खत्रा है हम लोगों ने क्या किया है परियावास के खत्रे के बाद हम देखें तो इसके जो समक्ष जो और खत्रा आ रहा है वो आ रहा है इसके परियावास का खत्रा है, परियावास के विखंडन का खत्रा है, इसके अलावा इसका शिकार हो जाता है, ये भी इसके उपर खत्रा है, clear, तो कहीं न कहीं ये समझना है, और एक आपको दिखाई पड़ता है, जलवायू परिवर्तन, इन सब चीजों के दृष्टी से बाग ज जो निवास है, वो निवास आपका कहा है, निवास है जंगल, अब निरंतर हम देख रहे हैं कि जंगलों की कटाई हो रहे है, जंगल छेत्रों को कम करते जा रहे हैं, जंगली छेत्रों को कम करते जा रहे हैं, घने जंगल कम होते जा रहे हैं, तो ऐसी कंडिशन में हो ये रहा है कि बागों का जो निवास है नेचुरल वो खतम होता जा रहा है और इस वज़े से बाग कई और सर्वाइब नहीं कर सकते हैं उनको उनकी व्यवस्ता चाहिए तो बाग नस्ट होते जा रहा है इनके छेत्रों का विखंडन हो रहा है कहीं आप परियोजनाय लगा देते इनकी वज़े से पुरे छेत्र अलग-अलग हो जाते हैं जिसके कारण कहीं ने कहीं इनका परियावास विखंडनन खतम हो रहा है बाग जो हैं वह बहुत महत्पूर होता है बागों की अगर स्कीन की बात करते हैं उनके नाखुन की बात करते हैं तो इंटरनेशनल Gradeब्रण है बागों के डैध होने का कहीं जल्वाई परिवर्तन हो रहा है जंगली चेत्र में जो आपको हम बोल सकते हैं पाणी के स्त्रोत होते थे सब चीजहें भोगों की निरन्तर कम होती जा रही है तॉளल को भावी और बचाना की वह बहुत सारे हैं नमबर एक कारण आप बोल सकते हैं जलवायू परिवर्तन जलवायू परिवर्तन का अध्यान आपको करना है तो आप समझे कि जब बाग है उनका प्रजेंस है अच्छे तरीके से उनकी संख्या बढ़ रही है वो मौजूद है इसका मतलब क्या कि जलवायू अभी व्यवस्त है दूसरे इनका महत्व होता है सांस्कृतिक महत्व अगर हम इनके सांस्कृतिक महत्व की देखें तो सांस्कृतिक द्रष्टी से हिंदू धर्म में और बहुत धर्म में इनका बहुत जादा महत्व माना जाता है है ना कंबोडिया और जहां आप जाते हैं तो वहां पर आ तो जैविवित्ता की दुरस्टी से महत्पूर है, खाद शंक्ला का प्रबंधन करके रखते हैं, संतूलर मना कर रखता है, जैविवित्ता अगर आपको बनाए रखनी है तो बागों का होना ज़रूरी है, मालजिए कि अगर बागों की संख्या कम हो जाए बाग जो है वो कम हो जाएंगे तो ऐसे में जो शाकाहारी जीव रहेंगे जिनको ये खाते हैं उनकी संख्या बढ़ जानी है और वो कहीं जीवों को खतने पर देंगे ऐसे वनस्पति कभा होती है नीशले वाले से directions के लिए धूर्ट अब सिंडाओ का altro कॉर्थ से कम होती है इसवाले संघ्ञा कि मेंडग कब सुआंगे से काम पिर सबस्क्राइब और सब इस प्रकार से देखिए बागों का होना कितना जरूरी है यह शाकाहरी और मासहरी का बैलेंस बना कर रखते हैं इसकी वज़े से ऐसा नहीं कि परटिकुलर कोई प्रजाती की संक्या बढ़ जाए अगर ऐसा हो गया तो भी दिक्यते हो जाएंगी तो जैवी वित्ता को यह कही ने कहीं बनायर रखने में सायक होता है भी जाए जैवी वित्ता के बार सांस्क्रितिक महत्व के बाद जैविवित्ता के बाद और इसका अगर महत्व देखें हम लोग दोस्तों तो इसका एक और महत्व है जो आपको ध्यान रखना है वैश्विक इस तरपर दिखाई पड़ता मतलब यह नहीं है कि हम पर्डिकॉलर एक अलग इस तरपर देखें इसका जो महत्व है वो और आपके लिए महत्पूर्ण है खादर शनंखा आप इसमें लिख लीजिएगा कि खादर शन्खला के लिए महत्पूर्ण होता है ठीक है अच्छा अगर यहां बात करें बागों की तो यह सर्वोच जीव है यह भी आपको धियान रखना है ठीक है तो यह सब क्या हो गए इसके महत्व हो गए इन सब चीजों के चलते बाग आपके लिए क्या है महत्पूर्ण है ठीक है अब यह बागों का महत्व है इसलिए इनको क्या करने की जरूवत है संरक्षित करने के जरूवत है बागों को क इसके लावब ये बोल सकतें कि बागों का अनुसंधान में यूगदान होता है। तो यह महत हुआ अब हम बात करें इनकी संडरक्षन के लिए हम लोगों को यह तो पता करना पड़ेगा खत्रा कितना है तो खत्रे में यहां पर इनकी इस्तिती जो है वो यह है कि सुरक्षा देने के लिए इनको वन्य जीव संडरक्षन अधिनियम 1972 हमारे देश में वन्य जी अनुसूची शामिल की गई जो 6 अनुसूची शामिल की गई थी इन 6 अनुसूची में पहली अनुसूची जो है यह विशेश है ऐसे जीव जो लुप्त होने की कगार पर है जिन्हें विशेश संडरक्षन के जरूवत है उन्हें हम वन्य जीव की संडरक्षन अधिनियम की पहली अनुसूची में शामिल करते हैं याद रख लिजी कि पहली अनुसूची में किसके शामिल करेंगे जिन पर घोर संकट है जिनको आप लुप तो होने की कगार पर है ऐसे जीवों के संरक्षन के लिए अनुसूची एक 1972 के अधिनियम में व्यवस्ता की गई है और इन पर संकट जो किसकी वज़े से है शिकार की वज़े से है अवेद व्यापार की वज़े से है इन सब चीजों के कारण इसमें संकट है तो इन पर रोग करने के लिए इसको इसमें शामिल किया गया है अगर किसी ने ऐसी जीव जो इसमें शामिल है उन पर उनका ट्रेड किया उनको बेचा, उनको मारा उनके अंगों का व्यापार किया तो उनको इसके तर्ट कठोर दंड दिया जाता है अगर हम बात करें IUCN की Red List के रसार IUCN मैंने अपने पुराने लेक्षर में IUCN को लेकर बात की है IUCN जिसके स्थापना 1948 को की गई थी Scissorland के बोल सकते हैं Glendshare Glendshare जो है वहाँ पर इसका मुख्याला है और कहीं न कहीं ये Red List जारी करता है Red List में 9 स्रेणी है नहीं किया गया तो भी लुप्त हो जाएगा मतलब सूची कितना जादा इसको ध्यान दिया जा रहा है जब हम Sights की बात करते हैं Sights क्या है Sights ऐसा है जो अंतराश्टी व्यापार पर एक अभी समय है किसके अंतराश्टी व्यापार पर लुप्त हो रही प्रजाती किसकी लुप्त हो रही प्रजाती वनस्पती और जीवों की मतलब दुनिया में वनस्पती और जीवों की जो लुप्त हो प्रजाती है अगर आप उनका व्यापार करते हो तो उस पर एक अभी समय एक व्यवस्ता बनाई गई है जो जिसे हम साइट्स के नाम से जानते हैं और साइट्स की परिसिस्ट एक में ये शामिल किया गया है क्या बागों की सुरक्षा को तो देखिए कितना लेवल पर इसके सुरक्षा को शामिल किया गया और जरूरी है तो यह कहीं न कहीं अंतराष्टी और राष्ट्री इस्तर पर विभिन्नमाध्यमों से इसको सुरक्षा देने की कानून व्यवस्ता की नियम बनाने की बात की गई है अब नेक्स टेप्टर में बात करते हैं सुरक्षा हेटू इसके लिए कौन-कौन से कदम उठाए गए हैं जब मैन फोर्ड गैनिमिड जो है यह अंतराष्टी इसतर पर बागो के सर्डक्षन पर काम करने वाले हैं और दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं कैलाश सांखला की जो कैलाश सांखला है इन्होंने भारत में फुरुजट टाइगर के लिए इंपोर्टेंट योगदान दिया है अब कैलाश सांखला जो है इन्हें हम भारत का टाइगर मैन आफ इंडिया कहते हैं तो टाइगर मैन आफ इंडिया किसे कहा जाता है कैलाश सांखला को कहा जाता है इसके अलावा हम देखें तो जो प्रजेक्ट टाइगर है वो भारत में परियावरन वन और जलवायू मंत् लेकि अधीन है इसके अलावा इसमें जो संरक्षन एंजियो होते हैं यह योगदान देते हैं इस्थानी इस्तर पर व्यवस्ता है वो इसमें योगदान देते हैं सबके सहयोग से चल रही है प्रजेक्ट टाइगर परियोजना 1973 से जिसे 2023 में 50 साल पूरे हो गया है अब प्रजेक्ट टाइगर जो है वो कैसे काम करता है तो प्रजेक्ट टाइगर के तहट क्या किया गया है बाग अभ्यारन बनाए जा रहे हैं 1973 से 1973 में 9 बाग अभ्यारन बनाकर इसका प्रारम किया गया और बाग अभ्यारनों में बागों के संरक्षन के लिए एक स्पेशल व्यवस्ता की जाती है जिसके तहट बागों का संरक्षन होता है है ना वरतमान में हम देखें तो आज तक भारत में लगभग 53 बाग रिजर्व बना जा चुके हैं उसको हम अगली स्लाइड में डिस्कस करने वाले हैं कौन कौन से बाग रिजर्व उनकी पूरी सूची हम यह देखेंगे तो बाग रिजर्व बनाने का काम किया गया 1973 से और पहली बार में नो बाग रिजर्व बना दिये थे पूरे देश में और बागों के संरक्षन का काम बड़े पैमाने पर शुरू किया गया प्रजेक्ट टाइगर के माध्यम से अब नेक्स्ट है राष्ट्री पशु बनाया है काब 1973 में और क्यों बनाया था क्योंकि बागों की संख्या उस समय बहुत कम हो गई थी कहा जाता कि 8 से 10 बाग रह गए थे अब उनकी संख्या में अगर आपको बढ़ाना है तो कहीने कहीं सो और ध्यान दिलाना जरूरी होगा और इसके लिए ही इस समय बा बाग संद्रक्षन प्राधी करण की रिपोर्ट आई है जिसको आप बाग गणना रिपोर्ट के नाम से जानते हैं तो वो रिपोर्ट जारी कौन करता एंटी सी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथारिटी जो है उसका गठन किया गया 1972 के वन्यजीव अधिनियम की 1972 के जो बनाया गया है और इसके लिए ये बात की गई थी 2005 में ठेक है और इस्थापित हुआ 2006 में काम करना शुरू कर दिया अब ये जो बाग संद्रक्षन प्राधी करन बनाया गया बागों की गढ़ना करने के लिए कहीं न कहीं ये जो भी काम होता हो ये करता है बागों संबंद रिपोर्ट करना भी शुरू किया बागों की गढ़ना रिपोर्ट का काम भी किसने शुरू किया राश्ट्री बाग संद्रक्षन प्राधी करन ने राश्ट्री बाग संद्रक्षन प्राधी करन जो है उसने बागों की गढ़ना का काम शुरू किया गया और गढ़ना की जो जो आकड़े हैं वो कबसे 2006 से ही जारी कर रहा है यहां देखते हैं 2006 में पहली रिपोर्ट आई 2010 में दूसरी रिपोर्ट आई 2014 में तीसरी रिपोर्ट आई 2018 में चौथी आई और 2022 में पांच वी रिपोर्ट तो 2006 से 22 तक इसकी कितनी पांच रिपोर्ट है मतलब इस साल अभी हाल हमें प्रधान मंत्री नर्यं드र मोदी जी ने अपने दक्षिण में दौरे के दौरान चरनाटक दौरे के दौरान जिस रिपोर्ट को जारी किया गया है वो पांचवी रिपोर्ट है बाग कही न कहीं NTCA की अब ये जो पांचवी रिपोर्ट इसमें आंकड़े देखिए कैसे बदले हैं भारत में बागों के हम इसके तुलना करते हैं थोड़े से आंकड़े देख कर 2006 में जब हम बात करते हैं 2006 में 1411 बाग थे भारत में कितने बाग थेm? 1411 भाग थे जब हम 2010 में जाते हैं तो बागों की संख्या हो जाती है 1706 2010 में 1706 एक अच्छी व्रद्धी आपको देखने को मिली 2014 में जब जाएंगे 2014 तक 2226 बाग भारत में हो गा है देखिए निरंतर संख्या में वरद्धी देखने को मिल रही है मतलब कहीं न कहीं काम हो रहा है संदक्षन पर स्टेफ लिए गए है 2018 में जब जाते हैं फिर वरद्धी देखने को मिलती है 2018 में जब आप गए तो आपको 2967 बाग संख्या देखने को मिली और 2022 जब पहुँचे तो 3167 बाग आए हैं अब देखिए 2022 तक बागों की संख्या कितनी होगी 3166 मतलब अगर अब एक्जाम में कोशन आता है कि भारत में बागों की संख्या कितनी है तो आपको क्या लगाना है 3167 बाग फिर कुछ और आकड़े पूछेगा वो पूछेगा कि पिछली रिपोर्ट और वर्तमान रिपोर्ट पिछली रिपोर्ट कब थी 2018 में फिर अभी कवाई 2022 में अब 2022 की रिपोर्ट इसमें कितने साल का अंतर है चार वर्श का इसका मतलब NTCA बाग गड़ना रिपोर्ट कितने स बड़ा सर्वेक्षण है इतना बड़ा सर्वेक्षण विश्व में किसी ने नहीं किया गया बड़ा सर्वेक्षण कैसे इसके अंतरध्यत लगभग 22-32,588 जगह पर केमरे लगाए गये थे और यह जगा-जग जो केमरे लगाए गए थे नहोंने तस्वीर भी बहुत ज़ 18,881 तस्वीरे ली थी मतलब सोचिए बागों की गड़ना के लिए आपने इतनी जगा पर केमरे फिट किये और उनसे इतनी तस्वीरे निकाली उसके आधार पर आपने रिपोर्ट निकाली और रिपोर्ट में क्या पाया कि 2018 से 2022 तक भारफ में 200 बाग बड़े है मतलब सोचि इतनी तस्वीरों से आपने पता किया कि 200 बाग बड़े मतलब सोचि कितना authentic data निकाला गया है कितना गहन अध्यन किया गया है ये सोचने वाली बात तो भारत में बागों की संख्या इस बार फिर बड़ी है कितने बाग बड़ गए 200 लेकिन यहाँ पर एक चिंतनी इस्तिती देखने को मिलती है कंसन करना पड़ेगा उस तरफ क्या है कि अगर हम यहाँ बात करते हैं कि 2018 और 2022 तो 2022 में 33 प्रतिशत लगबग व्रद्धी हुई थी मतलब 2018 में 33 प्रतिशत बागों की संख्या बड़ी थी अमारे देश में लेकिन 2022 में यह व्रद्धी दर 6.7 परसंट रह गई है मतलब बागों की संख्या तो बड़ी है परंतु जो व्रद्धी दर है यह कम हुई है कमी का कारण है पिछले चार सालों की भीतर के आंकड़े हम देखें तो अकेले मत्धे प्रदेश में ही लगबग 35 बागों की मृत्ति हो गई ऐसे पूरे भारत में कई बागों की डेथ हुई है मत्धे प्रदेश को टाइगर स्टेट का दरजा मिला है अभी और आंकड़े आएंगे स्टेट वाइस तो हम उस पर भी चर्चा करेंगे एक लेक्चर में ठीक है अभी वह आंकड़े और आना बाकी है उसके हम लोग बात करेंगे डिटेल में लेकिन फिलाल यह है 2018 से 2022 तक कितनी 2018 से 2022 तक 200 बाग है लगबग 6.7% के आसपास व्रदी दर्ज की गई है अब यहाँ पर कुछ ऐसे राज हैं जहाँ पर बागों के संख्या में कमी आई है उन राज्यों में याद कर लिजीगा जारखंड जारखंड में कमी देखी गई है उडीसा कमी देखी गई है चतिसगर कमी देखी गई है फरियाना चेत्र की बात कर लें तो यहां पर भी कमी देखी गई है तो यह ऐसे राज है जहां पर बागों की संख्या में कमी आई है बराबर लेकिन अगर हम व्रद्धी की बात करें तो जो हिमालय चेत्र है हिमालय का जो शिवालिक चेत्र आता है यहां पर जो बाग अभ्या मतलब बागों की संख्या में वरद्D कहा हुई है इन छेत्रों में वरद्D देखी गई है इन राज्यों में कमी और कमी की दरश्टी से करम बात करते हैं तो कमी हमको एको जगा देखने को मिली कमी हैश्ची मी गाट जो है यह भारत के पस्चीमी तटके समानांतर पहली हुई परवस रंकला जो गुजराश से लेखर कन्या कुमारी केरल तक विस्रत है यहां पस्चिमी घाट के जो छेत्र है विशेश कर वाइनौड वाला छेत्र है और बिली गिरी की पहाड़ी जो है और वाइनौड का जो छेत्र है वाइनौड बहुत ब्रसलित है राहूल गांदी ज की सदस्ता गई है यही से सदस्ते रावल जी तो कहीं न कहीं केरल में यह जो छेत्र है यहां पर बागों की संख्या में कमी देखी गई पस्चिमी घाड में तो पस्चिमी घाड में कमी हुई है इसके अलावा हिमालय के शिवालिक शेतर में गंगा के मैदानी शेतर में बागों की संक्या में तेजी से वरदी देखने को मिली है इसके अकॉर्डिंग कितने राज्यों का सर्वे है ये बीस राज्यों का सर्वे मैंने पहले ही बताया है कि ये पूरा सर्वे कितने राज्यों में बागों के संद्रक्षन के लिए तो बागों के संद्रक्षन के लिए केंद्र सरकार में भी कद्म जो है इनके थद और प्रियास को बढ़ावा दिय है जहां हम बात करें 2014 तक बागों के संद्रक्षन के लिए जो प्रोजेक्ट टाइगर हुआ करता था उस पर जो बजट होता था वह 150 करोड से करोड के 105 करोड की बीच में credible 150 करोड 140 करोडा इसा इस बार भारत सरकार ने इस सब संद्रक्षन के लिए 300 करोड का बजट दिया बजट्ट मां व्रद्दी की गई तो कहीं कहीं संद्रक्षन को लेख भारत की सरकार एक बहुत ज़्यास की बढ़ाने के लिए परिनाम देख रहा है इस बार भले ही आपको वर्धी नकरात्मक देखने को मिली दर कहीं न कहीं कम हुआ है परन्तु यह याद रखिएगा कि प्रयासों में आपको सफलता मिल रही है बागों की संख्या जो है बढ़ रही है और बिग केट फैमिलीज के लिए एक और जो बड़ा कदम है हम उस पर भी बात करेंगे पहले देखते हैं बाग दिवस तो कदम में हमने क्या देखा प्रजेक्ट टाइगर लेकर आएं आप राश्ट्री पशुग भूशित किया 1973 में राश्ट्री बाग संद्रक्षन प्रादिकन बना एंटी सीए और बाग दिवस पर बात करते हैं हाले विशव में लगबक तेरा से देश हैं ऐसे हैं जहां पर बागों की संक्या जाधा है 5,000 से जदा बाग है सट्र प्रतिशत बात हैं भारत इस छेत्र में लीड करता है 2010 में एक सम्मेलन देखने को मिलता है बाग देशों का ऐसे देश जहां पर बाग है उन देशों के 13 देशों में सामिल हुए थे 2010 में सम्मेलन होता है किन देशों का जहां पर बाग है यह सम्मेलन होता है रूस में रूस में कहां पिट्सबर्ग में ये सम्मेलन हुआ और इस सम्मेलन के दौरान सभी देशों ने एक चिंता व्यक्त की बागों की कम संख्या को लेका और चिंता व्यक्त की और उन्हें टारगेट किया कि 2022 तक हमें इनकी संख्या को दो गुना करना है किसकी संख्या को बागों की संख्या को बारत ने तो कर दिय भारत में अगर उस समय तक देखे हम लोग तो लगबग 1400 बाग हुआ करते थे अब बागों की संख्या देखिए बढ़ गई तो हमने बागों की संख्या को दोगुना कर लिया हम लक्ष पहले से पूरा कर चुके हैं हमने पहले ही पूरा कर लिया था और हम लक्ष से बहुत ज करना है तो उन्होंने बोला कि ठीक है इसके लिए जावरुकता फैलाना भी जरूरी है तो हर साल 29 जुलाई को 29 जुलाई को बाग दिवस के तौर पर भूशित भी किया हर साल 29 जुलाई को बाग दिवस मनाएंगे कैसे मनाएंगे बागों केसां खेलने तो ने जाएंगे ब देख तो जब 29 जुलाई आती है तो बड़े बड़े इस तर पर बड़े अच्छे अच्छे पोस्ट किये जाते हैं बागों की संरक्षन को लेकर इसके अलावा क्या किया गया सरकार इसके लिए समय समय बार सम्मिलन करेंगी केंपेंच चलाएंगी लोगों को बागों का महतु बताएंगी यह सब चीज़े करवाई जाएगी कानूनों को कटोरता से लागू करवाय जागा यह सब चीज़ों को लेकर अवेरनेस फैलाना इस बाग दिवस को मनाने का उदेश है जो की 2010 के बाद से शुरू होता है 19 जुल लाएंस जो है वो 9 अप्रेल को जब मोदी जी ने घोशना की थी किसकी इस रिपोर्ट की उस समय इस अलाइंस का भी उद्धाटन किया और इस एलाइंस का उद्धाटन किया उसके माद्धम से यह किया कि जगवार मैं यहां जीवों के नाम लिखता हूं जिसको शामिल करेंगे जगवार को इसमें शामिल किया गया है बाग को इसमें जगा दी गई है शेर चीता तेंदुआ है ना यह सारे के सारे जो बिकेट फैमिली के जीव है इन सब को संरक्षन देना और इन सब को संरक्षन देने के लिए इस तर पर यह पहल की गई है इसके अंतर कद यह कहा गया कि इनको संरक्षन देना है जैविवित्ता को बना कर रखना है फूड चेन के संतुलन को बना कर रखना है और कहीं न कहीं सब को एक सांथ कदम उठाना पड़ेगा कदम कैसा उठाएंगे इस एलाइंस के तहट कहीं ने कहीं यह विवस्ता की गई इस अअवी तकनिकी के थांतरन करेंगे आप से सयोग करेंगे और आप से सयोग के आधार पर ही इस एलाइंस का काम होगा तो आप से एक्जाम में पूछा जाता तो इसको भी याद रखिएगा कि इंटरनेशल बिक कैट अलाइंस जो था वो कब और किस देश ने शुरूप लॉंज किया और इसके थाथ क्या विवस्ता होगी ठीक है अब सुरक्षा के लिए उताएगा कदमों में थोड़ा सा एक और अध्याय को जोड़ते हैं वो है प्रोजेक्ट टाइगर की सूची हम लोग देखने वाले हैं ह प्रोजेक्ट टाइगर की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आता है कि ऐसा छेत्र जो कोई बाग अभभ्यारन बनाया गया है अब बाग अभ्यारन किस छेत्र को बनाएंगे तो याद रखिएगा या तो ये एक अभ्यारन हो सकता है अभ्यारन कौन सा वन्य जीव अभ्यारन या फिर कोई राश्ट्री पार्क होता है तो वन्य जीव अभ्यारन या राश्ट्री पार्क को वहां की परिस्थिति को देखते हुए बागों के लिए संद्रक्षन की स्थिति को देखते हुए वातावरन को देखते हुए घोशित क किया जाता है किसके तौर पर बाग अभ्यारण के तौर पर और वहां पर बागों के संद्रक्षन की स्पेशल व्यवस्ताइं करने शुरू कर दी जाते हैं अब यह जो पर्योजना शुरू की गई थी 1973 में शुरू की गई थी कहला सांखला जी का हम नाम ले चुके थंबौर, बांदीपूर, कानहा, मेलघाट, जिम कार्बेट, सुंदरवन और सिमलीपाल यह वो टाइगर रिजर्व हैं जो शुरू में बनाये गए थे सबको एक सांद एक डेट पर याद कर सकते हैं आप लोग इन सबके राज्यकीन के शेत्रफल की बाद अगले सबसे पहले कॉनसा नागरजूंसागर श्री सैलम, जो है यह आंद्र प्रदेश में है और लगबख 3296 वर्ग किलोमेटर में फैला है, याद रखियेगा यह देश का सबसे बड़ा बाग अभ्यारन है, और हणद्र प्रदेश में है यह याद रखना है, कॉनसा नागरजू सागर सिरिस सेलम बहुत ये खुबसुरत अभ्यारन है देखिएगा नेक्स नाम दफा अरुनाचल प्रदेश में लगबग 2050-52 वर्ग किलिमेमिटर के आसकास पहला है ये भारत का सबसे उचा बाग अभ्यारन ये भारत का सबसे उचा बाग अभ्यारन हरुणाचल प्रदेश में है कहीं एक बड़े लेवल पर बागों का संदक्षन होता है इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में दो और अभ्यारन है याद रखियेगा उनमें एक है कमलंग और एक ही पक्के सारे इंपोर्टेंट जो हाली में चर्चा है मानस कहां है तो जिसके अलावा और पक्के टाइगर रिजर पुछ लिए जा यह तो अरुचल पुछ परदेश है कमलंग पुंछ लिए जाए तो अरुचल परदेश में नामदफ़ा अरुचल रंगा याद रखिएगा वालमी की वालमी की बिहार का है वालमी की जो बाग रिजर्वों बिहार में है इसके अलावा उदंती सीता नदी 36 गड में है ना यह भी याद रखिएगा इसके लाबा पलामू बांदीपूर और भद्रा ठीक है पलामू बांदीपूर भद्रा इसके लाबा दानदेली नागर होल और बीलीगिरी यह सबी किसे भी कहा है करना तक तो यह जो है यह important tiger results तो बीलीगिरी नागर होल दानदेली भद्रा बांदीपूर पलामू यह सब के नाम याद रख लिजेगा खासकर बांदीपूर तो और बड़िया अच्छी फोटोग्राफ्स आप देखिएगा इनकी खिची है बिल्कुल हाई क्वालिटी में है ना कहां बांदीपूर में tiger क दर्शन कर रहे हम लोगों को तो देखने को नहीं मिलता लेकिन मुदी जी किसमत अच्छी मिल गए थो उनको खेर तो बिलीगिरी है ना उनकी लिए तो घेर के लिए आएंगे बहुत देखने के लिए चलते हैं तो कहीने के अच्छी व्यवस्ता है देख लिए काफी सारे लेकिन यह करनाटक में कौन कों से वह याद रखते हैं करनाटक में सभी के नाम याद रखना इसके अलावा पेरियार और परंभी कुलम जो है वह केरल में तो इन बाग रिजर्व का नाम याद रखिएगा कि कौन कौन से बाग रिजर्व कहां है क्लियर है अब नेक्स गए ये च्छे हो गए काना पेंच बांधवगर पन्ना सत्पुड़ा और संजय डुबरी अगर MPPSC दे रहे हो सब की डेट के साथ याद करिए छेत्रपल के साथ याद करिए काना किसली मद्य परदेश का सबसे बड़ा राष्ट उध्यान है पहला राष्ट उध्यान है और बांधवगर ऐसा है जहां पर बांधवगर में शेत्र में प्रवी जहते हैं मद्य परदेश के पूरवी लिए जाते हैं तब पढ़ता है तो ये मद्ध्रतेस के 6 है, याद रखिएगा इसके अलाबा आप लोगों को एक और है आगे आएगा वैसे तो लेकिन याद रखनेगे गार राता पानी, राता पानी रायसेन में है एक अभ्यारन है और इसको भी मद्ध्रतेस में बागविजरू बनाया गया है तो मध्य प्रदेश में साथ जगा पर प्रोजेक्ट टाइगर चला है याद रखेंगे ठीक है महारास्ट में जाएंगे तो महारास्ट में काफी सारे है जिन में मेलगाट है तडोबा है, पेच है सहयाद्री है, नवे और बोर, बोर जो है वो सबसे छोटा है बोर जो है, वो सबसे छोटा बाग अभ्यरन को तोर पर जाना जाता है तो ये मध्य प्रदेश के रहे और ये महारास्कर है एक-एक काईराद रख लिजेगा नाम दंपा जो है, दंपा बाग रिजर्व मिजोरम में है और सिमली पाल बहुत प्रसिद्ध है उडिसा में है सिमली पाल खाली में चर्चा में भी रहा है लेकिन वो चर्चा में किसी और वज़िस रहा था ठीक है, कच्छुआ और इन चीजों के कारण में डिसकस के था करेंट अफेर में तो देख लिजेगा उस लेक्चर को भी तो यह सिमली पाल तक हम आए इसके बाद जाएं तो सतकोशिया ये भी उडिसा में है राजिस्तान में जाएं तो राजिस्तान में हमें रणथंबोर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स मिलता है रणथंबोर जो है वह बहुत पेमस टाइगर रेजर्व है अगर यहां टाइगर देखना चाहते हैं यहां जाएंगे तो डेफिनेटली आपको साइडिंग हो जाती है क्लियर आप इसके अलावा जाएं को तो कलाकड मुननन्थुरई इसके बारे में मैंने अभी पिछले सब्ताही बात की थी कलाकड मुननन्थुरई तमिल नाडू का टाइगर रेजर्व है ठीक है पहला टाइगर रेजर्व ता तमिल नाडू का इसके अलावा अन्ना मलाई मुदू मलाई और सक्त्य मंगलम यह तमिल लाडों के अन्य टाइगर रिज़र्व है तिलंगाना में कवल और अमराबाद टाइगर रिज़र्व मिलता है उत्तर प्रदेश में दुद्वा और पीली भी यह बहुत पेमस यह उन टाइगर रिज़र्व में आता है जहां पर संख्या में व्रद्दी देखी दोद्वा और पीली भी दोनों उत्तर प्रदेश के नेक्स्ट्ट है जीमकार्बेट पहला भारत में पहला अगर ताइगर रिज़र्व उत्तराखढ में राजा जी टाइगर रिज़र्व सुन्दरवन और बक्सा, वह के लाग है यह तीन नवीनतम टाइगर रिजर्व हैं जिसमें स्रीविली उथूर मेगा मलाई वाला जो है तमिलनाडू में है इसके अलाबा रामगड विश्धारी जो है वो राजिस्तान में है और सबसे नवीनतम जो है वो गुरु घासी दास राष्ट रुद्यान है चत्तिस गड़ म जिसको सबसे नवीनतम टाइगर रिजर्व तोर में भारत में गोशित किया गया था तो यह हमने भारत के पूरे त्रेपंड टाइगर रिजर्व देखे इसकी शौट लेकर एक एक करके लिख लीजिएगा याद करिएगा अब इस लेक्चर में हमने क्या किया इस लेक्चर की सामने परिशाई भी शामिल है और बाग रिपोर्ट को भी हमने कंपर किया है यहां पर प्रोटोजन 18 और 22 के डेटा को क्लियर दोस्तों आशा करता हूं कि आपको लेक्षा सुनने में मज़ा आया होगा और आपने इंजॉय किया होगा निसंदे बागों के बारे में कुछ जानकारी ऐसी आपको मिली है जो पहले नहीं थी आपने बागों के अलग-अलग फोटो भी देखी कौन सा टाइगर कैसा मिलता है क्लियर साथी साथ कुछ रोशक जानकारी भी आपने प्राप के लिखी जो परिक्षा के दरश्टे से महत्पून है हमारे इस यूट्यूब चैनल का उदेशी यह है कि परिक्षा के हिसाब से जो भी ऐसा डेटा जो कहीं न कहीं बोसकता है कि संगत हो जो परिक्षा उप्योगी हो ऐसा डेटा डे टू डे आप तक पहुंचाए और मुझे लगता है कि अभी तक हम वो काम अच्छे से कर रहे हैं और निरंतर आगे करते रहेंगे लेकिन उसके लिए हमें एक प्रोसाहन की जरूत होती है और वो प्रोसाहन हमें आप कैसे देते हैं वो प्रोसाहन आप हमें देंगे कमेंट करके वो प्रोसाहन आप देंगे वीडियो को लाइक करके शेयर करके और ऐसे लोग जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं ऑनलाइ सबसे पहले क्लियर दोस्तों तो आशा करता हूं कि आपको समझ में आया है मिलता हूं अगले टॉपिक में फिर अगले लेक्षर में नए टॉपिक के साथ तब तक लिए बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद जैह